Hey everyone, welcome back to my channel. तो गाइस आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ gangubai Kathiawadi inspired makeup look. तो ये देखिए, ये मैंने मेकअप क्रिएट किया हुआ है। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो गाइज़ स्किन केयर मैंने करा हुआ था, अब मैं लगा रही हूँ प्राइमर। और गाइज़ आज मैं आपको थोड़ी बहुत स्टोरी भी बताऊंगी गंगूबाई की। तो मैं प्राइमर लगा रही हूँ, आप मेकअप इंजॉय करिए, मैं आपको थोड़ी बहुत स्टोरी बता देती हूँ। 30 जुलाई को मूवी रिलीज होने वाली है। कोविड की वजह से थोड़ी सी देरी हो गई थी और Alia Bhatt ने किरदार निभा रखा है gangubai kathiawadi जी का। तो गुजरात की रहने वाली थी ये और असली नाम इनका हरजीवन दास काठियावाड़ी था। और इनका बचपन से ही सपना था उन्हें एक्ट्रेस बनना था। और मतलब 16 साल की उम्र में ही मतलब गंगूताई को अपने पिता के जो उनके अकाउंटेंट थे उनसे प्यार हो गया था। तो वो शादी मतलब जैसे भाग के शादी कर लेते हैं, तो उन्होंने शादी भाग के कर ली थी और वो मुंबई भाग आई थी। बहुत ज़्यादा बड़े बड़े सपने देखती थी मतलब एक्ट्रेस वगैरह बनने के। लेकिन उनके पति ने क्या करा, उनके पति ने 500 रुपये में उनको बेच दिया। और गाइस जो मैं फेस में कर रही हूँ ये आजकल ट्रेंडिंग में है ब्लश टेक्निक, तो मैंने भी ट्राई करके देखी। अभी आप मेरा फेस देखना कितना ज़्यादा ग्लो करेगा। तो हम कहाँ पर थे, उनके पति ने उनको 500 रुपये में बेच दिया। मतलब सोचो वो शादी करके भाग के आई और उनके साथ क्या करा उनके पति ने, उनको बेच दिया। मतलब इतनी कम उम्र में ही, मतलब 16 साल में उन्होंने शादी करी थी, फिर उनको वैश्यावृत्ति में उनको पहुंचा दिया गया। और मतलब फिर गंगू गंगूबाई का मतलब बहुत ज़्यादा कांटेक्ट हो गए थे, क्योंकि मतलब उस जगह में हर टाइप के लोग आते हैं, गुंडे वगैरह हर कोई आते थे वो। तो फिर उन्होंने अपना कोठा वगैरह खोल लिया था और वहाँ वो जो भी लड़कियाँ रखती थी ना, वो उनकी मर्ज़ी से ही रखती थी, उनकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ नहीं रखती थी। दिल की बहुत साफ़ इंसान थी वो, मतलब कई अनाथ बच्चों को उन्होंने मदद करी, मतलब बहुत अच्छी थी। तो गाइज़ मुझे तो उनकी इतनी ही स्टोरी पता है, वो भी मैंने गूगल से देखी थी जाकर। अब आगे हम मूवी में ही देख पाएंगे कैसी थी वो, क्या कुछ था, बहुत कुछ जानने को मिलेगा उनकी लाइफ के बारे में। और आज मैंने ब्लश टेक्निक आज ट्राई करी है और मेकअप बहुत ज़्यादा निखर के आया है। जैसे Alia Bhatt के फेस में ब्लश बहुत ही ज़्यादा लाइट लग रहा था, इसीलिए आज मैंने ये टेक्निक यूज करने की देख सोची, क्योंकि मैंने यूट्यूब में बहुत सारी वीडियोस देखी थी। तो इस टेक्निक से ना एकदम रियल ग्लो दिख रहा था फेस में। तो मैंने भी आज ये टेक्निक करने की कोशिश करी क्योंकि उनके फेस में एकदम रियल ग्लो था। मैंने कॉन्टोरिंग दोबारा करी क्योंकि मुझे थोड़ा सा लाइट लग रहा था। और फिर मैंने शुगर का सेटिंग स्प्रे लगा लिया था फेस पर और फिर मेकअप को मैंने फ़िक्स करा। मैंने बिल्कुल भी हैवी मेकअप नहीं करा क्योंकि उनका बहुत ही ज़्यादा लाइट मेकअप मुझे लग रहा था।
और पुराने ज़माने में इतना ज़्यादा मेकअप होता भी नहीं था, तो इसलिए मैंने कुछ भी यूज़ नहीं करा है। नॉर्मल एक छोटा सा फाउंडेशन लगा लिया था थोड़ा बहुत, और और ये ब्लश टेक्निक मुझे करनी थी इसलिए मैंने कर ली, अदरवाइज़ वो भी करने की ज़रूरत नहीं थी। बहुत ही ज़्यादा नेचुरल रहते थे यार पहले के लोग, तो इतना सब करने की ज़रूरत थी नहीं। और थोड़ा बहुत मैंने कर लिया क्योंकि Alia Bhatt में दिखाया गया था वो सब चीज़ें, तो मैंने कर ली। और बस फिर ये मैं आईलैशेस कर्ल कर रही हूँ अपनी, और फिर मस्कारा लगा लूँगी। हर चीज़ मैंने बहुत ज़्यादा लाइट करी है, बिल्कुल भी मैंने हैवी नहीं करा है। और यार मूवी देखते हैं कैसी बनी है उनकी गंगूबाई की। जितनी मैंने गूगल में स्टोरी पढ़ी, जितना मैंने देखा उनके बारे में, तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी हूँ। दिल की साफ़ इंसान थी वो एकदम, और हमेशा मदद के लिए आगे रहती थी। जो उनके वर्कर्स थे, जो उनका अपना कोठा था, वहाँ के जो वर्कर्स थे उनकी भी हेल्प करती थी वो। और सोचिए सोलह सोलह साल की लड़कियाँ, मतलब इतने बड़े सपने देखने वाली, पति ने उनको पाँच सौ रुपये में बेच दिया। और ये मैं उनकी तरफ बिंदी लगा रही हूँ, और ऐसे ही गाल में तिल था उनके, और Alia Bhatt ने भी ये चीज़ करी हुई थी गाल में तिल, तो फिर मैंने भी गाल में तिल बना लिया था काजल की हेल्प से। और मैं लिपस्टिक भी वही लगाऊंगी जिससे मैंने बिंदी बनाई थी। एक्चुअली मेरे पास इतनी बड़ी बिंदी नहीं थी और मेरी आर्ट भी इतनी अच्छी नहीं है, तो मैंने जैसे तैसे गोल बिंदी बनाने की कोशिश करी है। और मेरे पास यार ब्लाउज़ वगैरह वाइट कलर का नहीं था, और ना ही कोई साड़ी वगैरह, वाइट साड़ी का तो मतलब आ, मतलब ही नहीं बनता है यार। तो बस ऐसे ही मैंने चुन्नी वगैरह से, ये सूट वही है जिससे मैंने होली मेकअप लुक किया हुआ था। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो मैं लिंक डाल दूँगी, आई बटन में भी मैं डाल दूँगी, आप जाके ज़रूर देखना, आपको वो वीडियो भी काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी। और ये रहा मेरा फाइनल लुक। और मैंने कोशिश करी है यार अच्छे से मेकअप लुक लाने की। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, और बेल आइकन भी दबाना बिल्कुल मत भूलना। ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोज़ मैं आपके लिए लेके आती रहूँगी। जल्दी ही मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye guys, take care.